कृषि मंत्री रविंद्र चौबे की अध्यक्षता में खरीफ विपणन वर्ष 2019-20 में किसानों को समर्थन मूल्य पर खरीदे गए धान का 2500 रुपये प्रति क्विंटल की दर से भुगतान सुनिश्चित करने के लिए गठित मंत्रिमंडलीय उपसमिति की बैठक में कई अहम निर्णय लिए गए हैं। बैठक में समिति में शामिल स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेम साई सिंह टेकाम, वन मंत्री मोहम्मद अकबर और खाद्य मंत्री amarjeet भगत उपस्थित थे। मंत्रिमंडलीय उपसमिति ने बैठक में फैसला लिया कि ओडिशा की कालिया और तेलंगाना की रैतु योजना की ही तरह छत्तीसगढ़ में भी नई योजना बनाकर प्रदेश के किसानों को भी धान की कीमत पच्चीस सौ रुपये दिए जाएंगे। यानी अभी जो समर्थन मूल्य दिया गया है उसके बचे हुए अंतर की राशि को बजट सत्र के बाद दिया जाएगा। इसके लिए योजना का नाम न्याय kisan yojana या किसान न्याय योजना रखने पर मंथन किया जा रहा है। इससे पहले दोनों राज्यों में चल रही योजनाओं का अध्ययन करने जल्द ही ओडिशा और तेलंगाना का दौरा अधिकारी करेंगे। इस बैठक में अफसरों ने दोनों राज्यों की योजनाओं की जानकारी भी मंत्रियों को दी। इसमें दोनों राज्य में किसानों को दो तीन किश्त में एमएसपी और खरीदी दर की अंतर की राशि दी जाती है। मंत्रियों ने दोनों योजनाओं को किसानों के लिए अच्छा माना। इन्हीं के आधार पर छत्तीसगढ़ में भी नई योजना बनाई जाएगी। इसके लिए साल 2020-21 के बजट में राशि का प्रावधान किया जाएगा। छत्तीसगढ़ में सरकार 1835 और 1815 समर्थन मूल्य में धान खरीद रही है, जबकि घोषणा पत्र में कांग्रेस ने 2500 में खरीदने की घोषणा की है। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे की माने तो अलग-अलग राज्यों की योजनाओं का अध्ययन कर अगले एक महीने में छत्तीसगढ़ की योजना बनाने का फैसला किया गया है। साथ ही बैठक में dhan kharidi व्यवस्था की भी समीक्षा हुई, जिसमें dhan kharidi लिमिट को लेकर बने नियम को शिथिल करने की सिफारिश की गई है। खरीदी केंद्रों की लिमिट खत्म करने पर सहमति बनी और तीन टोकन में खरीदी का निर्णय भी बदल दिया गया है। वहीं सब कमेटी ने धान के उठाव के लिए नए संग्रहण केंद्र खोलने और केंद्रों में जाम हुए धान का जल्द परिवहन पर भी चर्चा हुई। गौरतलब है कि प्रदेश में अब तक उनचालीस लाख टन धान किसानों से खरीदा गया है। इसमें से अठारह लाख साठ हजार टन धान का उठाव कस्टम मिलिंग के लिए खरीदी केंद्रों से हो चुका है। पंजीकृत मिलरों को बीस लाख अंठावन हजार टन धान के उठाव के लिए डीओ जारी भी किया जा चुका है। मिलरों द्वारा चार लाख इक्यासी हजार टन चावल जमा किया जा चुका है। Bureau report, Desh TV.
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.